शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें अरे इसमें 102 रुपया कम है तो मुझे क्यों दम जेता है यह पैसा इस चांडाल का है तेरा थोड़ी है तु तु चल उंगली चला मेरे माम लें उंगली मत कर एक तुसाला पुलिस की पगाल लेता है ऊपर से रिस्वत खाता है और उतार जैसे चढ़े ब्याज उसको चलाता ह मतलब बक्रा बक्रा हजम और बक्री पर दम यह नरक तो जाए गाया ही और साथ गले में लटका के ले जाएगा क्या पैसाegeoten कि यह जिशाल नैक्के क्रेस्ड़ी करने गया तो साथ रुप यह आ estou का आने जाने का ट्यांट चांट sixवैनला स्वास्धायोंना पैसे लेर्वि तेरी बैन्ने हाथी जैसे पैर दिये हैं मुफ्त मैं तो वो गले में टांगर सड़त पे भीक भीक मांगने के लिए नहीं बाकी के पैसे का हुँआ गए गए और गॉरा है उसके लिए नाश्ता के लिया नाश्ता एक केले का दो रूप्या कटिंचा का दो रूपया होते हैं यहां चार बाकी के पैसों से दिवाली बना रहा था तू है सुझ चौदरी एक हफ्ते के लिए इसका खर्चा पानी बन मर जाओंगा मामा हवा बन नहीं की है मैंने तेरी नौटंकी कहीं का चल पान के गले पर बैट और सुन गिन के रखे हैं पान एक पान चबाएगा तो मैं तुझे चबा जाओंगा और सुन कल से वसूली पर तू जाएगा अरे सुन एक कॉफी लाना यार वो अपना परेश ना यहांका बेटर दाना सरा बोलूंगा बाइक शर्ट टाइक यार इतनी चमंग तमग आई कहां से ए परेश इधर आ वन कोल कॉफी यह नयावतार क्या लोगों के जूटे बरतन उठा उठा के मेरा क्या भला होने वाला था इसलिए मैंने खुद का बिजनस शुरू किया वाओ क्या बिजनस है हाड़वेर की दुकान खोली है पैसा कहा से लाया बे डाका डला बैंक ने दिया बैंक में जाओ लोन की अर्जी भरो पैसा तुमार पाँपनी में बैंक कना चाहिए बैंक दुकान चाहिए अच्चे लाके में बैंक दो लोन देगी चार लाग उसमें से 200 कमपनी को दे दो डिपॉषिट के तौर फर प्र इसी कंपनी में जो साबुन किराना स्टेशनरी किसी भी कंपनी में ओके कंपनी तुमको माल देगी पांच लाग का आज कर लोग किसी भी चीज को इतनी तेजी से खाते हैं जैसे भूग की दीमक लगडी को तो ज्यादा से ज्यादा एक महना लगेगा माल बेचने में तो महने के आमदनी कितनी हुई एक लाख बिएंक लोन कितना है चार लाख दो चार महने में दुकान तुम्हारे पास जटे में आधा को मारे पास होगा और। जड़ी प्रिसे बताओ क्या करने पड़ेगा लोन के egen ऐनक् websites ब्रोन करो अब आप इस फॉर्म पे सिगनेचर कर दो, दुकान के कागजाद लेयो, और पैसा ले जाओ, लेकिन ये दुकान कागजाद किस दुकान से मिलेंगे, बे अकली के, अच्छा, अच्छा, नाम, नाम क्या रखेंगे अपनी रंगों की दुकान का, गोलाज अफ कलर्स, अबे लेही बोला था, ये चला मानेगा ही नहीं, अरे कब तक मामा का धपड़दू खाता रहेगा, और वह रामी घर की चिपकली को तुछ से जादा प्यार करता है, क्यूंकि उसका खर्चा नहीं, तुमरेगा भी न उसके लिए, तो वो तुझे जलाएगा नहीं, जंगल छोड आएगा, क्यूंकि उसके पैसे बचते हैं, हाँ, और ये सब क्यूं, क्यूंकि तु उसका घुलाम है, तु हमारा पार्टनर बन जा, महिने के 25,000 रुपे, सोच ले, साल का कितना होगा, अरे पैसा मतलब इज़त, इज़त मतलब शौरत, बड़े-बड़े कमिशनर नेताओ के साथ उटना बैटना होगा, उनके सामने वो तुम्हारा मामा एक छचुंदर लगेगा, सोच ले, पैसे की चमक से चम चमाता होगा तू, सीना फाड के जब वो फटी जर मामा के सामने खड़ा होगा, तो कैसा लगेगा, सोच, सोच, बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन गिर्मी रखेगा क्या, चार जोड़ी चड़ी बन्यान छोड़ कुछ है तेरे पास, है, क्या, मेरे पास एक प्लाइन है, क्या नाम बताया, सुनीर नहाटा, क्या लगता हो तेरे दोसका, जी जा, बड़ी नोखरी, बड़ा घर, बड़ा आदमी मामू, लेकिन मैंने साब बोला, कि धंदे यारी में कोई दोस्ती नहीं, कि साथ दे इसापले, क्या, ताली, मामू, गहने, सोने हीरे के गहने, गहने अपने पास, और पैसे उनके पास, पैसे नहीं लोटा पाए तो, तो तेरे बड़े दोस्त की बड़ी कबर बना दूँगा, याद रखना, समझे, रिश्वत का पैसा मजाक नहीं होता, इमानदारी के पैसे में सिर्फ महनत लगती है, रिश्वत के पैसे में महनत और जोखिम दोनों लगते हैं, समझे, मामू कुछ गड़बड हुई तो गहने बेच के पैसे बसूल, बोलो कबूल, पैले घर देखूँगा, फिर टाय करूँगा, अगर कुछ जोल निकला, तो तेरी पाइपलाइन गोलियों से भर दूँगा, पैसे किस बरोसी दे रहे हैं वो, विवी क्या गहा है, मारू मारू के मामा है, बहुत अच्छे इंसान है, हमने बिजनेस करने की क्या सोची उन्होंने तो करजा देने की ठान ली हमने बहुत मना किया तो बुले चलो ब्याज पे लेलो हां लेकिन हर अफते ब्याज देना पड़ेगा उसकी फिकर क्या दीदी धंदे का पैसा बरसने लगेगा तब तक दो चार चीटे अपने जीजू पर भी उड़ा देना मेरे कलेजे को थंड़क पहुचेगी हट जरा दीदी वह हमारी इतनी मदद कर रहे है जरा अपने हातों से मिठाए देना प्लीज दो खिलो की है सोने का वर्क है अच्छा पहले तो मिठाई ये चांदी के बाग में हुआ करती थी अपने हातों से मिठाए उने देना और उनसे पैसे लेकि हमें देना आश्रवात के साथ उसी के लिए तो हम यह आए तो अब दो आगे चलो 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 आग्या हरामी अ नमस्ते घर तो अच्छा है सावान इनका या भाड़े पे लाए इनका अपना है मामा जी आप पैठी नब पैठी मैं दीदी को बोला के लाता हो दीदी दी यह दोनों कौन है दोनों इंसान है मुझे तो शैतान लग रहे दोस्त यह यह और वह तीनों दोस्त रोकड़े लाया हुए है वियाज दिन पढ़ेगा हर हफते पूरे दस टक्के जिस दिन प्याज चुके उस लोगों दिपने सोना का है इअ तो दीदी ये मामा जी मामा जी यह दीदी जी नमस्ति जी जी आप बच्चेश्श की इतनी मदद कर रहे हैं मुझे बहुत खुशी हो रहे है थेंक यू सो मच। खूशी तो मुझे भी है, ब्याज्च जो लेने वाला हों। आपका दिल वाकई बहुत बड़ा है, बच्चे में आपकी बहुत तरीफ कर रहे थे। दीदी, दीजे ना, बॉक्स दीजे रहे। लीजे ना… कहने, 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 अचाचा, किपना है, दो-दो, दो किलो, दो किलो, सोने का है न, हाँ, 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 सोने का ही है, हाज कल चांदी का समाना तो गया, थेंक यू, ये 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 आप अपने पास रखिये न, आप कॉफी ले ये न, मामा जी के लिए, प्लीज, प्लीज, आप ले कॉफी यह रहा एक्रिमेंट और यह दुकान की चाबे अब एक साल के लिए दुकान आपका चाहे धंदा करो या भजन मुझे कोई फरकने पड़ता नो नो मैं तुम्हें लोन नहीं दे सकता है क्या कह रहें आप आपके पहले टकलू मैनेजर था उसने कहा शोरूम के कागजाद दिखाओ और लोन लेकर जाओ हाँ वो टकलू था मैं नहीं हूँ है मामा कर लोन के से चुप करने ऐसा मत कीजिए हम बरबाद हो जाएंगे हमने पहारी ब्यास पे शोरूम के लिए रखाम उठाई है देखे अगर आपने लोन नहीं दी तो हमारी सिंदगी बेरंग हो जाएगी प्लीज देखे आप मैं लोन नहीं दे सकता ये मेरा आखरी फैसला है क्यों ये बैंक तेरे चाचा की है गेट आउट गेट आउट ये फूल किसने मारा या मारा या मारा या मारा अरे तुम सबकी तंगडी कबाब बनाने वाला है जब तक तुम उसका पैसा बापस नहीं कर देते तब तक मैं गर बापस नहीं जा सकता है अबे नहीं करते मतलब क्या अबे जैसे हम पैसो के एंड़े बेटके उसे उबा रहे है बात क करता है कमीना मेरे नीचे डवा खाने ले गया था मुझे अभे तो वह तो अच्छी बात है न यह तो सब कुछ उखाड कर अपनी खाली दुकान भुटकर के भाव ना वेचे तो तुम लोग देखना तुम लोग देखना इसे मत बैठो मेरा दिल बैठा जा रहा है कुछ तो बोलो बहारत माता कीजए इसका उसे कहले ने देना अबे तु बोला ना कुछ बोलो तु बोल दिया और भी कुछ बोलू अबे देख देख कौन है ना इस शुटिंगा क्या बुलना है मजनु दोस्त है ना घर आयाय था अपनी लेला के साथ ह parallels that हमारे अपर हमारी शादी हो गई यार अरे यह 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 αडि दैisierung अरे वो तो तुम्वारी जानके पीछी था रहाए शादी के बाद बदल fewer अबंका कारो बार भी में ही देखताँ कमाल यार तेरा ससूर आदमिये की सिक्का इतनी जल्दी पर लट गया एक बड़ शादी हो गई फिर किसी भी माबाप के पास क्या चारा रहता है उन्हें मानना ही पड़ता है वेल कभी तुरत तो कभी नानानी बनने के बाद लेकिन वो पिघलते जरूर है थेंक्स फ़र सपोर्ट पक्या चार मिलते ओके बाई गाई इसे कहते है कुंडली के सारे घर सर पे सवार होना अभे ये कुंडली सब बंदल है यार हिम्मत बंदा तो मदा देख खोदा मर्दा होई बंदा और वैसे भी स्थकेले गोपी ना कॉन्सी इम्मत कर ली अभे अभे आसमान ने उसका साथ दिया ना देख उसकी लाइफ सब्सार होगी मतलब हमें भी एक चलना आधी अधूरी अमीर लड़की मिलेगी तो हमारे भी निकल पड़ेगी हां लेकिन लड़की टपकेगी कहां से आसमान से अब ये खटमल खटी है पर बैटे बैटे ठिंगा कुछ होने आल है थोड़ा हाथ पैर मानना पड़ेगा थोड़ी कस्यात करनी पड़ेगी फिर देख वो जरूर वो जरूर एक सही लड़की टपकाएगा आसमान से